दोस्तों, हम सभी Bill Gates की सफलता की कहानी को भली भांति जानते हैं, लेकिन क्या आप उन आदतों को जानते हैं जिन्हें अपना वे विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति बने? व्यक्ति के आदतों का उसके जीवन पर विशेष प्रभाव होता है। हम सभी इस दुनिया में एक सफल जीवन जीने के लिए आए हैं, मगर हमारी आदतें हमें असफलता की ओर ले जाती हैं। हम यहाँ Bill Gates की कुछ ऐसी आदतों के विषय में बताने वाले हैं जिन्हें अपना वे एक सफल व्यक्ति बने। हो सकता है कि आप उनकी इन आदतों को अपना करोड़ डीएच या अरबपति न बन पाए, लेकिन मुझे विश्वास है कि इनमें से कुछ आदतों को अपना आप एक प्रभावशाली और सफल इंसान तो बन ही सकते हैं। वन, वह हमेशा कुछ सीखते रहते हैं। Bill Gates हार्वर्ड विश्वविद्यालय की पढ़ाई बीच में छोड़ डीएच देने वाले व्यक्ति के रूप में बहुत प्रसिद्ध है, लेकिन इसका कारण केवल यह था कि उस समय उन्हें और उनके दोस्त पॉल एलन को अपनी एक सॉफ्टवेयर कंपनी शुरू करने की अच्छी संभावनाएं नजर आ रही थी। असल में बिल पढ़ना और नई-नई चीजों को जानना बहुत पसंद करते हैं। कॉलेज के दिनों में तो वे कभी-कभी उन कक्षाओं में जा बैठते थे जिनका उनकी पढ़ाई से कोई लेना देना नहीं होता था। यही वह आदत है जो Bill Gates में स्टीव जॉब्स से मिलती जुलती है। स्टीव जॉब्स को जब पैसे की कमी की वजह से रीड कॉलेज की पढ़ाई छोड़नी पड़ी तो वे उसी कॉलेज के एक दोस्त के कमरे में फर्श पर सो जाया करते थे ताकि वह अपने पसंदीदा विषयों की कक्षाओं में उपस्थित हो सके। टू, वह सब कुछ पढ़ते हैं। Bill Gates के पिता ने एक साक्षात्कार में कहा था कि वे सब कुछ पढ़ते हैं, कभी-कभी तो हमेशा पढ़ते ही रहते हैं। वे सभी प्रकार की किताबों को पसंद करते हैं, चाहे वो विश्वकोश, एनसाइक्लोपीडिया हो, विज्ञान गल्प, साइंस फिक्शन हो या कोई और किताब। बिल की इस आदत की वजह से उनके माता-पिता उनको किताबी कीड़ा समझने लगे थे और वे इस बात से इतने चिंतित हो गए थे कि उन्हें रात के भोजन के समय कुछ भी न पढ़ने, no reading at the dinner table का नियम लगाना पड़ा था। लेकिन गेट्स का पढ़ने के प्रति वह प्रेम आज भी उनमें जारी है और अब तो वे हर साल अपनी पसंदीदा किताबों की एक लिस्ट भी प्रकाशित करते हैं। ज्यादा से ज्यादा पढ़ना एक अच्छी आदत है। इससे हमारे ज्ञान में वृद्धि होती है और हमारे विचारों में सकारात्मक परिवर्तन आता है। हम ज्यादा ब्रॉड माइंडेड होते हैं। तीन, वह दूसरों को भी श्रेय, क्रेडिट देते हैं। जब उनसे एक बार पूछा गया कि आपके अब तक के सबसे अच्छे बिजनेस डिसीजंस कौन से थे जो आपने लिए थे, इस पर उनका जवाब था कि मेरा सबसे अच्छा बिजनेस डिसीजन कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए डेडिकेटेड और सही लागों का चुनाव करना था।
वे इस श्रेणी में अपने दोस्त पॉल एलन को सबसे ऊपर रखते हैं। हालांकि उनके और एलन के बीच बहुत ही जटिल संबंध थे, लेकिन फिर भी वे एलन को अपने बिजनेस पार्टनर के रूप में चुनने को सबसे अच्छा निर्णय मानते हैं। हर व्यक्ति खुद को लोकप्रिय बनना चाहता है और हम सभी को इस काम में अच्छा भी होना चाहिए, लेकिन उससे भी बढ़कर विवेकशीलता की बात यह होगी कि जब भी संभव हो आप जिसके साथ काम करते हैं उसे भी काम का श्रेय जरूर दें। चार, वह जिस काम को करते हैं उस पर पूरा कॉन्सेंट्रेट करते हैं। लोगों का ध्यान बहुत जल्दी भटकता है, जिसके कारण वे किसी एक काम पर पूरा कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते और आज की दुनिया तो मल्टीटास्किंग की हो गई है। लोग एक साथ अनेक कामों को करते हैं। हालांकि लोग इस वर्क कल्चर से कोई भी काम बेहतरीन आरंग से नहीं कर पाते। Bill Gates भी इसका विरोध करते हैं और सिर्फ इसका विरोध ही नहीं करते, बल्कि किसी एक काम को पूरी तरह फोकस हो करने की आदत का पालन भी करते हैं। उनकी एक मजेदार आदत यह है कि वे कई बार कंप्यूटर पर कोडिंग करते करते सो जाते हैं और जब उठते हैं तो जहां पर उन्होंने कोडिंग करना बंद किया था, बिल्कुल वहीं से बिना किसी गलती के शुरू भी कर देते हैं। तो ये थी Bill Gates की आदतें जिन्होंने उन्हें दुनिया का सबसे सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनने में मदद की। क्या आप इन आदतों से सहमत हैं? आप इन आदतों में से कौन-कौन सी आदतें अपने जीवन में शामिल करने का प्रयास करेंगे? दोस्तों, आपको ये story Bill Gates success habits कैसी लगी? हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं और हां, इसे अपने दोस्तों और फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं एक नई मोटिवेशनल कहानी के साथ।